हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रवि और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Ravi study GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए सभी एग्जाम के लिए और इंडियन इकोनॉमिक्स का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक टॉपिक का नाम है पंचवर्षीय योजना, जिसे कि हम फाइव ईयर प्लान्स भी बोलते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। और फ्रेंड्स, मैं आपको इतनी श्योरिटी देता हूँ कि यूट्यूब पे आपको इससे बेस्ट क्लास कहीं पे भी नहीं मिलने वाली, ठीक है। और आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपने कोई पेड कोर्स भी लिया होगा तो आप एक बार डिफरेंस देख लेना मेरे कंटेंट का, ठीक है। सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि आपको मैं आज जो पंचवर्षीय योजना पढ़ा रहा हूँ इसमें किस तरीके से पढ़ाने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा पंचवर्षीय योजना के बारे में, ये होता क्या है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको कम्प्लीटली जितने भी पंचवर्षीय योजना हुई हैं बारह, उसके बारे में बारी बारी से बताऊँगा कि पहली पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली, किस मॉडल पर आधारित थी, किस प्रधानमंत्री ने पेश किया था, उसकी प्राथमिकता क्या थी उस पंचवर्षीय योजना की, ठीक है, वृद्धि दर, सब कुछ बताऊंगा बारी बारी से, ठीक है। और उसके बाद ना फ्रेंड्स, मैंने लास्ट में ना आपके लिए पचास एम सी क्यू भी रखे हैं प्रीवियस ईयर के, जो बार बार पूछे जा रहे हैं। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो फ्रेंड्स, आपको ना किसी और वीडियो पे डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये आपके रवि सर का वादा है। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूँ कि पंचवर्षीय योजना होती क्या है। पंचवर्षीय योजनाएं प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा सन 1951 में देश में आर्थिक विकास को गति देने के लिए पंचवर्षीय योजना की शुरुआत की गई थी। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए, बताओ भारत में पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई? 1951 में शुरू हुई। किसने शुरू करी थी? भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने। लेकिन नरेंद्र मोदी सरकार ने देश के विकास को नई दिशा देने के उद्देश्य से योजना आयोग को समाप्त कर इसके स्थान पर 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की। भारत की पहली पंचवर्षीय योजना 1951 में शुरू हुई थी। बारहवीं पंचवर्षीय योजना को भारत की अंतिम पंचवर्षीय योजना माना जाता है। आगे मैं आपको बताऊं पंचवर्षीय योजना के बारे में। भारत ने रूस देश से पंचवर्षीय योजना को अपनाया है। अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो फाइव ईयर प्लान है भारत ने किस देश से अडॉप्ट किया है, तो आपका आंसर होगा रूस देश से। जोसेफ स्टालिन प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने सोवियत संघ में वर्ष 1928 में पंचवर्षीय योजना को लागू किया था। तो अगर पूछा जाए कि पहले व्यक्ति कौन थे, तो वो थे जोसेफ स्टालिन, सोवियत संघ के, ठीक है, जिन्होंने 1928 में फाइव ईयर प्लान को लागू किया था, यानी कि पंचवर्षीय योजना को लागू किया था। पंचवर्षीय योजना बनाने का मुख्य कार्य योजना आयोग का था। अगर हम बात करें योजना आयोग के बारे में, योजना आयोग का गठन कब हुआ था? 15 मार्च 1950 को एग्जाम में पूछा जाता है। भारत के प्रधानमंत्री ही इसके अध्यक्ष होते हैं, जैसे कि प्रेजेंट में नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं ना प्रधानमंत्री। तो आपको प्रेजेंट में क्या हुआ कि 2015 में जो योजना आयोग था उसको रिप्लेस कर दिया गया नीति आयोग से। तो दोनों एक ही चीज़ है। पहले अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, क्योंकि पहले प्रधानमंत्री यही थे। पहले उपाध्यक्ष की बात कर लेते हैं, गुलजारी लाल नंदा थे।
इसी के साथ मैं आपको बताऊं एक टर्म और आता है एनडीसी, जिसे कि हम राष्ट्रीय विकास परिषद बोलते हैं। आपको बताना चाहता हूँ राष्ट्रीय विकास परिषद, इसका गठन कब हुआ था? 6 अगस्त 1952 को। 6 अगस्त 1952 को एनडीसी यानी कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन हुआ। इसका मुख्य उद्देश्य योजना आयोग द्वारा लागू की गई पंचवर्षीय योजना को ठीक तरह से संचालित कराना था। ये भी आपसे पूछ लिया जाता है कि बताओ एनडीसी की स्थापना कब हुई थी, आप बोलोगे 1952 में। अब देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूँ पंचवर्षीय योजना 1951 से लेके 2017 तक चली, ठीक है। 12 पंचवर्षीय योजना थी, बीच में तीन योजना अवकाश भी थे, उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद हम बारी बारी से पढ़ेंगे सभी पंचवर्षीय योजना के बारे में, ठीक है। तो देखिए पहली पंचवर्षीय योजना 1951 से 1956 तक चली, दूसरी 1956 से 1961 तक, तीसरी वाली 1961 से 1966 तक। उसके बाद तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद आया पहला योजना अवकाश, जो कि एक एक साल का था, तीन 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 योजना अवकाश थी ये, 1966 से 1969 तक चला, ठीक है। फिर आई चौथी पंचवर्षीय योजना 1969 से 1974, और उसके बाद आई पांचवी पंचवर्षीय योजना 1974 से 1978। लेकिन यहाँ पे आप एक चीज़ देखिए कि सारी पंचवर्षीय योजना पाँच वर्ष चली, लेकिन यहाँ पे आप देखो 1974 से तो 1978 तक चार साल तक ही थी। तो ये जो पांचवी पंचवर्षीय योजना है ना, ये आपको ध्यान रखना, ये चार वर्ष तक चली थी, ठीक है। उसके बाद आया फ्रेंड्स रोलिंग प्लान, ठीक है। रोलिंग प्लान 1978 से 1980 तक चला, ठीक है, ये भी एक प्रकार का योजना अवकाश ही था। उसके बाद छठी पंचवर्षीय योजना की बात कर लेते हैं, 1980 से 1985 तक। सातवीं पंचवर्षीय योजना 1985 से 1990 तक, मतलब पाँच पाँच वर्षों की ये पंचवर्षीय योजना है। उसके बाद तीसरा योजना अवकाश आया 1990 से 1992 तक, दो साल का था ये। उसके बाद आठवीं पंचवर्षीय योजना 1992 से 1997, फिर नौवीं पंचवर्षीय योजना 1997 से 2002 तक, दसवीं पंचवर्षीय योजना 2002 से 2007 तक, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 2007 से 2012 और आखिरी थी 2012 से 2017 तक बारहवीं पंचवर्षीय योजना। तो फ्रेंड्स ये आपको मैंने टोटल समझा दिया कि बारह पंचवर्षीय योजना थी, पहले 1951 में शुरू हुई थी, 2017 में खत्म हो गई बारहवीं वाली। I hope आपको ये चीज़ पता लग गई। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट स्टार्ट हो रहा है इस वीडियो का, पहली पंचवर्षीय योजना, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन बनेंगे ना पहली पंचवर्षीय योजना से, सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके रवि सर की मेहनत हमेशा से पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं पहली पंचवर्षीय योजना से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में। 1951 से 1956 तक चली थी, ये आपको ध्यान रखना है। पहली पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल 1951 से 31 मार्च 1956 तक चली। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस मॉडल पर आधारित थी, हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी। एग्जाम में ना इसको आप डबल स्टार या ट्रिपल स्टार मार्क कर लीजिए, डायरेक्टली पूछा जाता है बताओ जो पहली पंचवर्षीय योजना है वो किस मॉडल पर आधारित थी, हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी। आगे मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसे भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय संसद में पेश किया था। पूछा जाएगा कि संसद में किसने पेश किया था, पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने।
आगे मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस योजना में कृषि को उच्च प्राथमिकता दी गई। तो एग्जाम में पूछा जाता है कि बताओ जो पहली पंचवर्षीय योजना है उसमें किस चीज़ को प्राथमिकता दी गई थी, तो कृषि को दी गई थी उच्च प्राथमिकता, ठीक है। यह योजना सफल रही तथा इस योजना की लक्षित वृद्धि दर 2.16% थी, लेकिन प्राप्त कितनी हुई 3.6%। इसलिए आप ये कह सकते हो ये जो पंचवर्षीय योजना है ना पहली वाली, ये सफल रही है, क्योंकि इसमें हमने ना एक्सपेक्ट ये किया था कि 2.1% होगा, लेकिन मिला कितना 3.6 मिला। I hope आपको ये चीज़ पता लगे। एग्जाम में पूछा जाता है बताओ पहली पंचवर्षीय योजना में जो विकास दर प्राप्त हुई वो कितनी प्राप्त हुई, आप फटाफट से जवाब दोगे 3.6%। एक एक पॉइंट जो मैंने यहाँ पे आपके लिखा है ना फ्रेंड्स, यकीन मानिए ये सब अपने आप में क्वेश्चन है, ठीक है, और एग्जाम में पूछे गए हैं। आप अगर आप तैयारी कर रहे हो ना तो आपको पता लग रहा होगा कि वीडियो की क्वालिटी किस प्रकार की है, ठीक है। अब मैं आपको पहली पंचवर्षीय योजना जुड़ा कुछ और फैक्ट बताता हूँ। इस योजना के दौरान राष्ट्रीय आय में 18% तथा प्रति व्यक्ति आय में 11% की कुल वृद्धि देखी गई। प्रथम पंचवर्षीय योजना ने भारत में आर्थिक विकास पर जोर दिया एवं भारत के लोगों के जीवन स्तर में सुधार करना था। प्रमुख कार्य देख लेते हैं इस पंचवर्षीय योजना में। इस योजना काल के दौरान कई बड़ी सिंचाई परियोजना जैसे कि भाखड़ा नांगल परियोजना, दामोदर नदी नदी घाटी परियोजना, व्यास परियोजना, हीराकुड परियोजना, वो शुरुआत की गई थी, ठीक है। इसी के साथ चेन्नई में जो इंटीग्रल कोच फैक्ट्री है ना, जहाँ पे ट्रेनों के डब्बे बनते हैं, उसकी शुरुआत भी पहली पंचवर्षीय योजना के दौरान ही की गई थी। और इसी के साथ 1956 के अंत में जब ये पहली पंचवर्षीय योजना खत्म हो रही थी तो पाँच भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि आईआईटी की स्थापना भी करी गई। I hope आपको पहली पंचवर्षीय योजना बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी। जितने भी मैंने आपको फैक्ट बताए बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो गए होंगे। अब हम आ जाते हैं दूसरी पंचवर्षीय योजना यानी कि सेकंड फाइव ईयर प्लान के बारे में। सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि जो दूसरी पंचवर्षीय योजना है एक अप्रैल 1956 से 31 मार्च 1961 तक चली, यानी कि 1956 से 1961 तक चली, पाँच वर्ष तक चली टोटल मिला के ये। दूसरी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? समाजवाद की स्थापना करना, ठीक है। पूछा जाता है बताओ दूसरी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? आप बोलोगे समाजवाद की स्थापना। यह योजना पीसी महालनोबिस के चार क्षेत्रीय मॉडल पर आधारित थी। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि बताओ दूसरी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी, पीसी महालनोबिस के चार क्षेत्रीय मॉडल पर आधारित थी। इसे भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संसद में पेश किया गया था। तो आप I hope आपको यहाँ पे ये भी पता लग गया कि दूसरी पंचवर्षीय योजना जो है 1956 से 1961 तक चली। पहली बार पहली बार तो एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाएगा कि दूसरी पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली। उसके बाद पूछा जाएगा इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, समाजवाद की स्थापना करना था। किस मॉडल पर आधारित था दूसरा पंचवर्षीय योजना, पीसी महालनोबिस के मॉडल पर आधारित था। और इसे प्रधानमंत्री, किस प्रधानमंत्री ने पेश किया, जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है। इसमें आप ये देखिए कि लक्षित वृद्धि दर थी 4.5%, जबकि वास्तविक विकास दर अपेक्षा से थोड़ी सी कम आई, 4.27% आई, है ना। मतलब हमने क्या किया था, हमने जो मतलब उम्मीद रखी थी कि 4.5% मिलेगा, लेकिन मिला कितना, 4.27%, मतलब थोड़ा सा कम मिला।
आगे मैं आपको बताऊं, दूसरी पंचवर्षीय योजना में भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकल्प चुना। तो पूछा जाता है बताओ वह कौन सी पंचवर्षीय योजना थी जिसमें भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था यानी कि मिक्स इकोनॉमी का विकल्प चुना। तो आपका आंसर होगा सेकंड फाइव ईयर प्लान यानी कि दूसरी पंचवर्षीय योजना। अब मैं आपको दूसरी पंचवर्षीय योजना जुड़े कुछ और फैक्ट बता देता हूँ। देखिए, यह योजना, इस योजना में देश के जीवन स्तर को ऊंचा उठाने के लिए पाँच वर्षों में राष्ट्रीय आय में 25 प्रतिशत की वृद्धि करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। मतलब कि पाँच वर्षों में जो राष्ट्रीय आय में 25 प्रतिशत की वृद्धि करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया, किस पंचवर्षीय योजना में? दूसरे पंचवर्षीय योजना में। इसमें भारी उद्योगों व खनिजों को उच्च प्राथमिकता दी गई। जैसे कि पहली पंचवर्षीय योजना थी उसमें कृषि को प्राथमिकता दी गई थी ना, इसमें आपको बताना चाहता हूँ भारी उद्योगों व खनिजों की उच्च को उच्च प्राथमिकता दी गई, ठीक है, यानी कि तीव्र तीव्र औद्योगिकरण और सार्वजनिक क्षेत्र पर बल दिया गया। ये दोनों लाइन आपको ध्यान रखना, एग्जाम में ना उद्देश्य की लैंग्वेज कभी ये दे देते हैं कि मुख्य उद्देश्य क्या था, कभी-कभी आपको ये दे देते हैं, इसलिए मैंने दोनों लिख दिया, ठीक है। ब्रैकेट वाला भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है, सेंस दोनों का सेम ही है। इसमें सार्वजनिक क्षेत्र के व्यय की चौबीस प्रतिशत की राशि व्यय की गई। आगे मैं आपको बताना चाहता हूँ सेकंड फाइव ईयर प्लान के बारे में। द्वितीय प्राथमिकता यातायात व संचार को दी गई, जिस पर अट्ठाईस प्रतिशत राशि व्यय की गई। अनेक महत्वपूर्ण कार्य का जो बड़े उद्योग थे वो स्थापित हुए दूसरी पंचवर्षीय योजना में, जैसे कि भिलाई, राउरकेला, दुर्गापुर के इस्पात कारखाने इसी योजना के दौरान स्थापित किए गए। अब हम देख लेते हैं तीसरी पंचवर्षीय योजना के बारे में। सबसे बड़ी बात तो यही है कि ये सबसे ज़्यादा फील्ड मतलब कि अनसक्सेसफुल पंचवर्षीय योजना है तीसरी वाली, ठीक है। रीज़न क्या है वो मैं आपको बताता हूँ आगे। देखिए, तीसरी पंचवर्षीय योजना जो है एक अप्रैल 1961 से 31 मार्च 1966 तक चली, ठीक है। मतलब आपको पता लग गया ना, 1961 से 1966 तक चली तीसरी पंचवर्षीय योजना। यह पंचवर्षीय योजना जॉन सैंडी तथा सुखमय चक्रवर्ती मॉडल पर आधारित थी। पूछा जाए किस मॉडल पर आधारित थी तीसरी पंचवर्षीय योजना? जॉन सैंडी तथा सुखमय मॉडल चक्र सुखमय चक्रवर्ती के मॉडल पर, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी वो पीसी महालनोबिस पे थी, और पहली वाली का मैंने आपको बताया हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी, वैसे ही तीसरी वाली है जॉन सैंडी तथा सुखमय चक्रवर्ती मॉडल पर आधारित। इसे भारत के जो पहले प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय संसद में पेश किया था। इस योजना का उद्देश्य अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाना था। I hope आपको उद्देश्य भी क्लियर हो गया। तीसरी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाना। इस योजना को गाडगिल योजना भी कहा जाता है। कहीं कहीं पे ना फ्रेंड्स आपको लिखा होता है कि जो फोर्थ पंचवर्षीय योजना है उसे गाडगिल योजना कहा जाता है, लेकिन एक्चुअल में जो राइट आंसर होता है वो है तीसरी पंचवर्षीय योजना को गाडगिल योजना भी कहा जाता है। फिर भी एक बार फ्रेंड्स आप इस ये जो मैंने आपको लाइन बताई है ना, गाडगिल योजना तीसरी वाले को कहा जाता है, इस पर एक बार आप रिसर्च कर लेना, ठीक है। मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपने क्या पढ़ा है इसके बारे में, ठीक है।
आगे मैं आपको बताता हूँ आगे मैं आपको बताऊं, कृषि और गेहूं के उत्पादन में सुधार पर ध्यान केंद्रित किया गया इस पंचवर्षीय योजना में। इस योजना में कृषि और उद्योग दोनों को प्राथमिकता दी गई। जमीनी स्तर पर लोकतंत्र के लिए पंचायत चुनाव की शुरुआत भी तीसरी पंचवर्षीय योजना में ही की गई। आगे हम देखते हैं बोकारो स्टील प्लांट जो कि झारखंड में है। आईडीआई आईडीबीआई बैंक इसकी स्थापना हुई किस पंचवर्षीय योजना में? तीसरी पंचवर्षीय योजना में। यह योजना अपने लक्ष्य पाँच दशमलव छः प्रतिशत यानी कि फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट की वृद्धि दर को प्राप्त करने में असफल रही तथा टू पॉइंट फोर परसेंट प्रतिवर्ष की वृद्धि दर ही प्राप्त कर सकी। मतलब आप कह सकते हो कि ये असफल पंचवर्षीय योजना है। नेक्स्ट है हमारा तीसरी पंचवर्षीय योजना की विफलता के बाद सरकार को तीन योजना अवकाश यानी कि 1966 से 1967, 1967 से 1968 और 1968 से 1969 तीन योजना अवकाश की घोषणा करनी पड़ी। ठीक है, चीन भारत युद्ध, भारत पाक युद्ध योजना अवकाश के प्राथमिक कारणों में शामिल थे तथा अन्य कारण भारत पाक संघर्ष तथा सूखे के कारण संसाधनों की कमी एवं मूल्य स्तर में वृद्धि रही, जिसके कारण तीसरी पंचवर्षीय योजना विफल हुई थी। अब मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड, देखो तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद और चौथी पंचवर्षीय योजना से पहले बीच में आया योजना अवकाश जो कि जो कि था तीन साल का। इसके बारे में हम देख लेते हैं। तो आपसे पूछा जाता है बताओ योजना अवकाश की अवधि क्या थी पहली योजना अवकाश की, तो आप बोलोगे जो पहली बार योजना अवकाश हुई थी वो हुई थी 1966 से लेके 69 तक। ठीक है, टोटल मिला के तीन थी ये, एक एक साल की। ठीक है, पिछली योजना की विफलता के कारण सरकार ने 1966 से 1969 तक तीन वार्षिक योजनाएं घोषित की। योजना की अवकाश के पीछे मुख्य कारण भारत पाकिस्तान युद्ध और चीन भारत युद्ध था, जो तीसरी पंचवर्षीय योजना की विफलता के कारण थे। इस योजना के दौरान वार्षिक योजनाएं बनाई गई और कृषि को उसके संबंध क्षेत्रों और उद्योग क्षेत्रों के समान प्राथमिकता दी गई। देश में निर्यात बढ़ाने के लिए सरकार ने रुपए का अव अवमूल्यन यानी कि डीवैल्यूएशन ऑफ रूपी की घोषणा करी थी। चौथी पंचवर्षीय योजना 1969 में ही शुरू की गई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। I hope आपको ये पता लग गया कि योजना अवकाश की अवधि क्या थी। तीन साल की थी ये, तीनों वार्षिक थी, 1966 से लेकर 1969 तक थी। और रीज़न क्या था लाने का? भारत पाकिस्तान युद्ध, चीन भारत युद्ध, ठीक है, जिसके कारण क्या हुआ था, जो तीसरी पंचवर्षीय योजना थी ना वो असफल हो गई थी। और सरकार ने क्या किया, रुपए का अवमूल्यन किया यानी कि डीवैल्यूएशन ऑफ रूपी किया। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके रवि सर की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि वीडियो आपको कैसी लगती है। और आपको फ्रेंड्स गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ कि आपने मेरा मोबाइल एप्लीकेशन जरूर इंस्टॉल कर लेना, Ravi Study GK नाम से है। यहाँ पे अगर आपको टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करनी, क्योंकि आप सभी को पता है कि टेस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, अगर आपको जीके जीएस का टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करना है तो आप Ravi Study GK पे जाके टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। हिंदी मीडियम चाहिए, इंग्लिश मीडियम चाहिए, दोनों अवेलेबल है यहाँ पर। मोबाइल एप्लीकेशन पे आपको मिल जाता है। बेस्ट क्वालिटी का हमने टेस्ट सीरीज़ आप सभी के लिए बनाया ताकि आपको एग्जाम में एग्जैक्ट क्वेश्चन देखने को मिले और जीके जीएस की टेंशन आप ख़त्म कर लो अपनी। ठीक है, डेली करंट अफेयर्स पढ़ना है, करंट अफेयर्स बाय रवि हमारा यूट्यूब चैनल है।
Current affairs by Ravi YouTube channel, इसे भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें डेली करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए। और मेरी ई बुक की वेबसाइट आपके सामने शो भी हो रही है, फिर भी आपको लिख देता हूँ W W W dot Ravi books P D F dot com. ठीक है, यहाँ पे जाके आप हमारी ऑल सब्जेक्ट की ई बुक्स बाय कर सकते हो। Current affairs, polity, history, geography, हर सब्जेक्ट की ई बुक आपको यहाँ पे मिल जाती है। बेस्ट क्वालिटी का ई बुक आपको मिलता है। ठीक है, current affairs, polity, history, geography, ये तीनों चीज़ें जो मैंने आपको बताई, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कहीं पे नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, वीडियो के बाद आप ज़रूर विजिट करना एक बार। ठीक है, तो चलिए अब हम नेक्स्ट पंचवर्षीय योजना पढ़ लेते हैं। और फ्रेंड्स हम पढ़ लेते हैं चौथी पंचवर्षीय योजना। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ चौथी पंचवर्षीय योजना जो है ये एक अप्रैल 1969 से थर्टी इकतीस मार्च 1974 तक चली, मतलब 1969 से 1974 तक चली चौथी पंचवर्षीय योजना। इसे प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कार्यकाल के दौरान पेश किया गया था। इस योजना में स्थिरता के साथ विकास और आत्मनिर्भरता की दिशा में प्रगति पर बहुत अधिक जोर दिया गया। सरकार ने 14 प्रमुख राष्ट्र भारतीय बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया। कब? चौथी पंचवर्षीय योजना में। इसरो की स्थापना हुई चौथी पंचवर्षीय योजना में। भूमिगत परमाणु परीक्षण, जिसे कि स्माइलिंग बुद्धा के नाम से भी जाना जाता है, ये भी कब हुआ? चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान। हरित क्रांति ने कृषि को बढ़ावा दिया, ठीक है, ये भी कब शुरू हुआ? चौथी पंचवर्षीय योजना में। इस योजना की लक्षित वृद्धि दर 5.7 परसेंट थी, जबकि वास्तविक विकास दर 3.47 थी, 3.47 परसेंट थी। मतलब फ्रेंड्स आपको ये पता लगा कि ये असफल रही। ठीक है, इस योजना के असफल होने का प्रमुख कारण बांग्लादेश शरणार्थियों का आगमन था। तो I hope I hope आपको चौथी पंचवर्षीय योजना भी बहुत अच्छे से समझ में आ गई कि कब से कब तक चली, किसके कार्यकाल में पेश किया गया था, इंदिरा गांधी के कार्यकाल में। ठीक है, इसके बाद इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, चौथे प्रमुख चौथे प्रमुख जो भारतीय राष्ट्रीय बैंक इनका राष्ट्रीयकरण हुआ कब, चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान इसरो की स्थापना हुई, भूमिगत परमाणु परीक्षण हुआ जिसे कि स्माइलिंग बुद्धा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, उसके बाद हरित क्रांति की शुरुआत हुई। ये सब कुछ प्रमुख कार्य थे चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान। असफल रही क्योंकि जो वास्तविक विकास दर थी वो 3.54 परसेंट अचीव हुई। अब हम देख लेते हैं पांचवी पंचवर्षीय योजना। इसमें से भी काफ़ी सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि जो पांचवी पंचवर्षीय योजना है एक अप्रैल 1974 से 31 मार्च 1978 तक चली। इस योजना ने रोजगार बढ़ाने और गरीबी उन्मूलन यानी कि गरीबी हटाओ पर जोर दिया। तो अगर आपसे पूछा जाए कि बताओ गरीबी हटाओ का जो नारा है ये किस पंचवर्षीय योजना में मिला, आप बोलोगे पांचवी पंचवर्षीय योजना में, यानी कि फिफ्थ फाइव ईयर प्लान में। इस योजना के पहले वर्ष में शुरू किया गया न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, जिसे कि एमएनपी बोलते हैं, मिनिमम नीड्स प्रोग्राम भी बोलते हैं, जिसका उद्देश्य बुनियादी न्यूनतम आवश्यकताएं प्रदान करना था। कब शुरू हुआ? फिफ्थ फाइव ईयर प्लान में। एमएनपी को डीपी धर द्वारा तैयार किया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे आपको मैं और समझाता हूँ पांचवी पंचवर्षीय योजना के बारे में। इस योजना में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्रणाली की शुरुआत की गई थी। पूछा जाता है एग्जाम में कि किस पंचवर्षीय योजना में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्रणाली की शुरुआत हुई, पांचवीं पंचवर्षीय योजना में। आपातकाल की घोषणा भी इसी पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी। तो फ्रेंड्स आपको ये लग रहा होगा ना कि जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे, जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको लिखे हैं यहाँ पे, सभी अपने आप में क्वेश्चन हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक और बात बता रहा हूँ कि जो पाँचवीं पंचवर्षीय योजना है केवल चार साल तक ही चली थी।
डायरेक्टली पूछा जाता है एग्जाम में कौन सी पंचवर्षीय योजना है जो कि केवल चार साल तक चली, आप बोलोगे पांचवी पंचवर्षीय योजना। मोरारजी देसाई सरकार ने वर्ष 1978 में इस योजना को खारिज कर दिया। लक्षित विकास दर 4.4 परसेंट था और वास्तविक विकास दर 4.8 परसेंट था। मतलब कि ये जो योजना है पांचवी वाली, ये सफल रही। मतलब हमने जो टारगेट अज्यूम करा था 4.4 परसेंट करा था, लेकिन हमें एक्चुअल में क्या मिला, वास्तविक विकास दर क्या मिला, 4.8 परसेंट, मतलब कि ये सफल रही। और आपको बताना चाहता हूँ चार साल तक ही चली थी ये। अब हमारे पास ना अगला जो आता है ना वो आता है रोलिंग प्लान, ठीक है। रोलिंग प्लान आता है, यानी कि इसे आप योजना अवकाश बोल सकते हो। 1978 से 80 तक चला ये, ठीक है। रोलिंग प्लान, रोलिंग प्लान जो है पांचवी और छठी पंचवर्षीय योजना के बीच लागू किया गया था। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि बताओ रोलिंग प्लान, रोलिंग प्लान जो है किन पंचवर्षीय योजना के बीच लागू किया गया था, पांचवी और छठी। तो देखो फ्रेंड्स, मैं आपको ना बोल रहा था ना कि सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, तो देखो ये जो मैंने वर्ड यहाँ पे गलती से मेरा रह गया, तो आप ये देखो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था कि रोलिंग प्लान किन पंचवर्षीय योजना के बीच लागू किया गया था, पांचवी और छठी, ठीक है। मतलब मैं आपको ऐसी चीज़ें नहीं लिखता कि जो इरेलीवेंट हो, वही पॉइंट मैं आपके लिए लिखता हूँ जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। भारत में रोलिंग योजना 1978 में शुरू की गई थी, ये आपको ध्यान रखना है। रोलिंग योजना की अवधारणा गुन्नार मिर्डल द्वारा गढ़ी गई थी। 1980 में सत्ता में आने पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सरकार द्वारा इस योजना को फिर से खारिज कर दिया गया और एक नई छठी योजना बनाई गई। रोलिंग योजनाओं का मुख्य लाभ यह है कि वह लचीले होते हैं। रोलिंग योजना एक ऐसी योजना है जिसमें हर साल योजना के प्रदर्शन का आकलन किया जाता है और इस आकलन के आधार पर अगले साल एक नई योजना बनाई जाती है। अब देखिए फ्रेंड्स, रोलिंग प्लान के बाद आता है छठी पंचवर्षीय योजना। कब से कब तक चली है? 1980 से 1985 तक। तो देखिए छठी पंचवर्षीय योजना साल 1980 से 1985 के बीच चली थी। शिवरमन समिति की सिफारिश पर राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना की गई। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जो नाबार्ड की स्थापना है किस पंचवर्षीय योजना में हुई थी, छठी पंचवर्षीय योजना में किस समिति की सिफारिश पर? शिवरमन समिति की सिफारिश पर। जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने के लिए परिवार नियोजन कार्यक्रम शुरू किया गया। इसे नेहरूवादी समाजवाद के अंत के रूप में भी देखा गया। लक्षित विकास दर थी 5.2 परसेंट और वास्तविक विकास दर थी 5.7 परसेंट। I hope आपको एक एक पॉइंट बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। अब नेक्स्ट है हमारा, और फ्रेंड्स हम देख लेते हैं सातवीं पंचवर्षीय योजना। जो सातवीं पंचवर्षीय योजना है एक अप्रैल एटीन एटी, नाइनटीन एटी फाइव से इकतीस मार्च 1990 तक चली, ये आपको ध्यान रखना है। और फ्रेंड्स हम पढ़ लेते हैं सातवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में। आपको बताना चाहता हूँ सातवीं पंचवर्षीय योजना एक अप्रैल 1985 से 31 मार्च 1990 तक चली। यह योजना प्रधानमंत्री राजीव गांधी के कार्यकाल के दौरान प्रस्तुत की गई थी। तो आपको पता लग गया ना कि सातवीं पंचवर्षीय योजना 1985 से 1990 तक चली, किसके कार्यकाल के दौरान प्रस्तुत की गई थी? प्रधानमंत्री राजीव गांधी के कार्यकाल के दौरान। इस पंचवर्षीय योजना में प्रौद्योगिकी के उपयोग के माध्यम से औद्योगिक उत्पादकता के स्तर में सुधार पर जोर दिया गया।
योजना में प्रति व्यक्ति आय 3.6 प्रति वर्ष की दर में से वृद्धि हुई है। इस योजना में भोजन, काम और उत्पादन का नारा दिया गया। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि बताओ किस पंचवर्षीय योजना में भोजन, काम और उत्पादन का नारा दिया गया? सातवीं पंचवर्षीय योजना में 1985 से 1990 तक चली थी। लक्षित वृद्धि दर थी 5.0 परसेंट, जबकि वास्तविक विकास दर थी 6.01 परसेंट। मतलब आप कह सकते हो कि ये भी सफल पंचवर्षीय योजना रही। कौन सी वाली? सातवीं वाली। और फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ कि सातवीं पंचवर्षीय योजना के बाद फिर से योजना अवकाश आया जो कि 1991 से लेके 1992 तक चला, ठीक है, दो सालों का था। उसके बाद आया आठवीं पंचवर्षीय योजना। तो आपको बताना चाहता हूँ आठवीं पंचवर्षीय योजना एक अप्रैल 1992 से 31 मार्च 1997 तक चली थी। इसे पीवी नरसिम्हा राव ने संसद में प्रस्तुत किया था। तो अगर आपसे पूछा जाए आठवीं पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली, 1992 से 1997 तक इसे पीवी नरसिम्हा राव ने संसद में प्रस्तुत किया था। आगे मैं आपको बताऊं, आठवीं योजना ने मानव संसाधन का विकास एवं उद्योगों के आधुनिकीकरण को बढ़ावा दिया। आठवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत ही एलपीजी रिफॉर्म्स यानी कि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन आया था। एलपीजी रिफॉर्म्स कब आया? आठवीं पंचवर्षीय योजना में। इस योजना के दौरान प्रधानमंत्री रोजगार योजना भी शुरू किया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है। आठवीं पंचवर्षीय योजना ने विकेंद्रीकरण के माध्यम से पंचायतों और नगर पालिकाओं को शामिल करने पर भी जोर दिया। इस पंचवर्षीय योजना में मिड डे मील योजना जो कि 1995 में शुरू हुई थी और प्रधानमंत्री रोजगार योजना 1993 में शुरू की गई थी। ये पंचवर्षीय योजना आठवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान ही हुआ। और आपको बताना चाहता हूँ ये जो पंचवर्षीय योजना थी ना आठवीं वाली, ये भी सफल पंचवर्षीय योजना में से एक है, क्योंकि लक्षित वृद्धि दर थी 5.6 परसेंट, लेकिन वास्तविक विकास दर अविश्वसनीय रूप से 6.8 परसेंट रही। तो आप ये कह सकते हो आठवीं पंचवर्षीय योजना भी सफल पंचवर्षीय योजना में ही आती है। अब हम देख लेते हैं नौवीं पंचवर्षीय योजना, ये कब चली? 1997 से वर्ष 2002 तक। तो नौवीं पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल 1997 से 31 मार्च 2002 तक चली। इसे अटल बिहारी वाजपेयी जी ने संसद में प्रस्तुत किया था। इसने स्वतंत्रता के बाद से भारत के 50 वर्षों को चिन्हित किया। तो वह कौन सा पंचवर्षीय योजना है जिसने स्वतंत्रता के बाद भारत को भारत के 50 वर्षों को चिन्हित किया? नौवीं पंचवर्षीय योजना। नौवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य सामाजिक न्याय और समानता के साथ विकास था। तो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि बताओ नौवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? सामाजिक न्याय और समानता के साथ विकास, ये आपको ध्यान रखना है। नौवीं पंचवर्षीय योजना में दूसरा परमाणु परीक्षण 1998 में हुआ, कारगिल युद्ध 1999 में, सर्व शिक्षा अभियान वर्ष 2000 में हुआ था। नौवीं पंचवर्षीय योजना की ये बात हो रही है। लक्षित वृद्धि दर था इसमें 6.5 परसेंट, लेकिन वास्तविक विकास दर लगभग 5.5 परसेंट रही। मतलब कह सकते हो कि ये असफल पंचवर्षीय योजना थी।
यह योजना अंतर्राष्ट्रीय मंदी के कारण असफल रही थी। फिर जितने भी पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं आप नोट्स बनाते रहिए, बाकी तो आप मेरा एप्लीकेशन ज़रूर इंस्टॉल कर लेना, वहाँ पे आपको मेरे नोट्स मिल जाते हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स हम देख लेते हैं दसवीं पंचवर्षीय योजना। तो आपको बताना चाहता हूँ दसवीं पंचवर्षीय योजना वर्ष 2002 से 2007 तक चली, ठीक है। दसवीं पंचवर्षीय योजना एक अप्रैल 2002 से 31 मार्च 2007 तक चली। इसे अटल बिहारी वाजपेयी जी ने संसद में प्रस्तुत किया था। कृषि को अर्थव्यवस्था का प्राथमिक इंजन माना गया और शासन को प्रगति का निर्धारक माना गया इस पंचवर्षीय योजना में। और आपको बताना चाहता हूँ ये पंचवर्षीय योजना में लक्षित विकास दर थी 8.1 परसेंट, जबकि वास्तविक वृद्धि दर थी 7.6 परसेंट। अब हम देख लेते हैं ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना एक अप्रैल 2007 से 31 मार्च 2012 तक चली। इसे मनमोहन सिंह जी ने संसद में प्रस्तुत किया था। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा सी रंगाराजन ने तैयार की थी। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का इसका इसकी मुख्य विषय वस्तु तीव्र और अधिक समावेशी विकास था। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए बताओ ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली, एक अप्रैल 2007 से इकतीस मार्च 2002 तक 2012 तक। इसे मनमोहन सिंह जी ने संसद में प्रस्तुत किया था और इसकी रूपरेखा सी रंगाराजन ने तैयार की थी। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का जो मुख्य विषय वस्तु था, मतलब इसकी जो थीम थी या बोल सकते हो इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो था तीव्र और अधिक समावेशी विकास। इसमें वर्ष 2009 तक सभी को स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराने पर भी बल दिया गया। लक्षित विकास दर 9 प्रतिशत और वास्तविक विकास दर क्या थी, 8 परसेंट। आगे अगर हम देखें ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में वर्ष 2009 में शिक्षा का अधिकार अधिनियम प्रस्तुत किया गया, जो कि वर्ष 2010 में लागू हुआ। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान प्रारंभ की गई मुख्य योजनाएं वो देख लेते हैं। राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना 2007 में लागू की गई। प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम 2008 में, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विकलांगता पेंशन योजना 2009 में, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन 2011 में और राजीव आवास योजना 2011 में शुरू की गई। अब हम देख लेते हैं आखिरी वाला जो कि है बारहवीं पंचवर्षीय योजना, और इसके बाद ना हम 50 एमसीक्यू पढ़ने वाले हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए बारहवीं पंचवर्षीय योजना यानी कि जो ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान है वो पढ़ लेते हैं। बारहवीं पंचवर्षीय योजना एक अप्रैल 2012 से इकतीस मार्च 2017 तक चली। यह भारत की अंतिम पंचवर्षीय योजना थी। इसे मनमोहन सिंह जी ने संसद में प्रस्तुत किया था। इस योजना का नारा था तीव्र, अधिक समावेशी और धारणीय विकास, यानी इंग्लिश में होगा faster, more inclusive and sustainable growth. इसका लक्ष्य बारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान गरीबी को 10 प्रतिशत तक कम करना था, कृषि विकास दर चार प्रतिशत और विनिर्माण विकास दर दस प्रतिशत रखना था। लक्षित विकास दर नौ प्रतिशत रखा गया, जिसमें संशोधन करके आठ परसेंट लक्ष्य कर दिया गया। ये आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड जितने भी फैक्ट मैंने आपको बताए ना बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो कि आखिरी पंचवर्षीय योजना थी, सारे इंपॉर्टेंट थे। मनमोहन सिंह जी ने संसद में प्रस्तुत किया था, ये आपको ध्यान रखना है। इस योजना का नारा भी मैंने आपको बता दिया, एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, तीव्र, अधिक समावेशी और धारणीय विकास, यानी कि faster, more inclusive and sustainable growth.
ठीक है, और इसमें आपको ये पता बताना चाहिए कि लक्षित विकास दर नाइन परसेंट था और जिसे बाद में संशोधित करके एट परसेंट कर दिया गया। अब हम टॉप फिफ्टी एम सी क्यू लगा लेते हैं, ठीक है, इससे आपकी पूरी रिवीजन हो जाएगी। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना वीडियो आपको कैसी लगी और आपका फिफ्टी में से स्कोर क्या रहा है, कितने मार्क्स आपने ऑब्टेन करें, ये भी आप मुझे बिल्कुल ईमानदारी से बताना, ठीक है। बाकी मैंने आपको बता चुका हूँ फ्रेंड्स कि एप्लीकेशन ज़रूर इंस्टॉल कर लेना, वहाँ पे आप पूरी जीएस का टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर लेना, ठीक है। एक हज़ार क्वेश्चन वाला टेस्ट सीरीज़ भी है हमारा, पाँच हज़ार क्वेश्चन वाला भी, दस हज़ार क्वेश्चन वाला भी टेस्ट सीरीज़, ठीक है। तो आप ज़रूर ज्वाइन करना, बिल्कुल डिटेल एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। तो Ravi Study GK नाम से एप्लीकेशन है, इसको इंस्टॉल कर लीजिए अपने फ़ोन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना को गाडगिल योजना के रूप में भी जाना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीसरी पंचवर्षीय योजना। जो तीसरी पंचवर्षीय योजना है यानी कि जो थर्ड फाइव ईयर प्लान है, इसे गाडगिल योजना के रूप में भी जाना जाता है। एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत की पंचवर्षीय योजना प्रणाली रूस से अंगीकार की गई है, उस रूसी नेता का क्या नाम है जिसने पहली बार रूस में पंचवर्षीय योजना के दृष्टिकोण को लागू किया था? राइट आंसर हो जाएगा option B, Joseph Stalin. Next है हमारा क्वेश्चन, पांचवी पंचवर्षीय योजना और छठी पंचवर्षीय योजना के बीच की योजना को किस रूप में जाना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, रोलिंग योजना। नेक्स्ट है, पहली पंचवर्षीय योजना की योजना का मसौदा तैयार करने में शामिल युवा अर्थशास्त्री कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, के एन राज। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन का उल्लेख किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन का उल्लेख किया गया था। अगला क्वेश्चन, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना में सर्वोच्च प्राथमिकता क्या थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कृषि। कृषि जो है भारत में जो पहली पंचवर्षीय योजना थी इसमें सर्वोच्च प्राथमिकता थी। अगला क्वेश्चन, प्रथम पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 1951 से लेकर 1956 तक पहली पंचवर्षीय योजना की अवधि थी। नेक्स्ट है, पंचवर्षीय योजनाओं में से किसमें तेज, स्थायी और समावेशी विकास पर जोर है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, बारहवीं पंचवर्षीय योजना का जो मुख्य उद्देश्य था वो था तेज, स्थायी और समावेशी विकास। नेक्स्ट है, किस पंचवर्षीय योजना के मॉडल को निवेश योजना आयोग का मॉडल कहा जाता है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, पांचवा पंचवर्षीय योजना। जो फिफ्थ फाइव ईयर प्लान है, इसे, इस योजना का जो मॉडल है इसे निवेश योजना आयोग का मॉडल भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, भारत की आठवीं पंचवर्षीय योजना डैश के कारण विलंबित हुई। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, केंद्र में राजनीतिक अनिश्चितता के कारण।
अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारत की किस पंचवर्षीय योजना में शिक्षा और मानव शक्ति पर विशेष बल दिया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चौथी पंचवर्षीय योजना में। आपको बताना चाहता हूँ चौथी पंचवर्षीय योजना में शिक्षा और मानव शक्ति पर विशेष बल दिया गया है। अगला क्वेश्चन, पहली सात पंचवर्षीय योजना में डैश को महत्व दिया गया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आत्मनिर्भरता को। पहली सात पंचवर्षीय योजना जो है इसमें आत्मनिर्भरता को महत्व दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में शिवरामन समिति ने ग्रामीण विकास के लिए राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना की सिफारिश की थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, छठी पंचवर्षीय योजना में। आपको बताना चाहता हूँ छठी पंचवर्षीय योजना में शिवरामन समिति ने ग्रामीण विकास के लिए राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना की सिफारिश की थी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना में भारत में पहली बार गरीबी गरीबी हटाओ पर बल दिया गया? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पांचवीं पंचवर्षीय योजना में भारत में पहली बार गरीबी हटाओ पर बल दिया गया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन बारहवीं पंचवर्षीय योजना से संबंधित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। तो उसमें से आठ प्रतिशत की वास्तविक जीडीपी विकास दर, कृषि विकास दर चार प्रतिशत, उपभोग गरीबी के प्रमुख गणना अनुपात को दस प्रतिशत तक कम किया जाना चाहिए, ये सभी बारहवीं पंचवर्षीय योजना से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, पहली पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 1951 से लेकर 1956 तक पहली पंचवर्षीय योजना की अवधि थी। अगला क्वेश्चन, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना में 2.1 परसेंट के लक्ष्य के मुकाबले कितनी वृद्धि दर हासिल की गई? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 3.6 परसेंट। भारत में पहली पंचवर्षीय योजना में 2.1 परसेंट के लक्ष्य के मुकाबले 3.6 परसेंट वृद्धि दर हासिल की गई। भारत की पहली पंचवर्षीय योजना किस पर आधारित थी? राइट आंसर हो जाएगा option A, Harrod Domar model पर। भारत की जो पहली पंचवर्षीय योजना थी ये हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी। अगला क्वेश्चन, दूसरी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? राइट आंसर हो जाएगा option D, PC Mahalanobis model पर। दूसरी पंचवर्षीय योजना आपको बताना चाहता हूँ पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता के बाद द्वितीय पंचवर्षीय योजना यानी कि 1956 से 61 के दौरान पश्चिम जर्मनी के सहयोग से किस इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राउरकेला इस्पात संयंत्र।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत की द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस पर केंद्रित थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीव्र औद्योगिकरण पे। भारत की जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी ना, वो तीव्र औद्योगिकरण पर केंद्रित थी। नेक्स्ट है, भारत में तीसरी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? राइट आंसर हो जाएगा स्वतंत्र अर्थव्यवस्था। भारत की जो तीसरी पंचवर्षीय योजना थी उसका मुख्य उद्देश्य था स्वतंत्र अर्थव्यवस्था। नेक्स्ट है, तीसरी पंचवर्षीय योजनाओं का उद्देश्य भारत को डैश बनाना था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आत्मनिर्भर बनाना। तीसरी पंचवर्षीय योजना का जो उद्देश्य था वो था भारत को आत्मनिर्भर बनाना। अगला क्वेश्चन, भारत चीन युद्ध के बाद भारत पाकिस्तान युद्ध के कारण कौन सी पंचवर्षीय योजना विफल रही? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तीसरी पंचवर्षीय योजना। भारत चीन युद्ध के बाद आपको बताना चाहता हूँ, भारत पाकिस्तान युद्ध के कारण तीसरी पंचवर्षीय योजना जो थी ये विफल रही। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि वीडियो आपको कैसी लगती है, अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आप। नेक्स्ट है, कौन सी पंचवर्षीय योजना बुनियादी ढांचे के विकास अर्थात बिजली और परिवहन पर केंद्रित थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पहली पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारत की किस पंचवर्षीय योजना में शिक्षा और मानव शक्ति पर विशेष बल दिया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चौथी पंचवर्षीय योजना में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पंचवर्षीय योजनाओं के प्रारूप के ढांचे को मंजूरी देता है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी, राष्ट्रीय विकास परिषद। नेक्स्ट है, स्थिरता और आत्मनिर्भरता के साथ विकास किस योजना का उद्देश्य था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चौथी पंचवर्षीय योजना का। स्थिरता और आत्मनिर्भरता के साथ विकास किस योजना का उद्देश्य था? चौथी पंचवर्षीय योजना का। अगला क्वेश्चन है, कौन सा युद्ध चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत पाकिस्तान युद्ध जो है ये चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान हुआ था। नेक्स्ट है, चौथी पंचवर्षीय योजना में कितने भारतीय अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चौदह। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में शिव रावण समिति ने ग्रामीण विकास के लिए राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना की सिफारिश की थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, छठी पंचवर्षीय योजना में। छठी पंचवर्षीय योजना में शिवरामन समिति ने ग्रामीण विकास के लिए राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना की सिफारिश की थी। अगला क्वेश्चन, किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हरित क्रांति शुरू की गई थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तीसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हरित क्रांति शुरू हुई थी। अगला क्वेश्चन, किस पंचवर्षीय योजना को सबसे सफ-, असफल माना जाता है? सबसे असफल पंचवर्षीय योजना कौन सी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तीसरी पंचवर्षीय योजना।
अगला क्वेश्चन, तीसरी पंचवर्षीय योजना के विफल होने के बाद कितने वर्षों की अवधि के लिए वार्षिक योजना चलाई गई? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, तीन वर्षों के लिए। नेक्स्ट है, किस पंचवर्षीय योजना में भारत की कृषि वृद्धि दर सर्वाधिक रही? आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान भारत की जो कृषि वृद्धि दर है ये सर्वाधिक रही है। किस पंचवर्षीय योजना में इसरो की स्थापना की गई थी? यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेंगलुरु में। स्थापना कब हुई थी? 1969 में 15 अगस्त को। तो पूछा गया है, बताओ किस पंचवर्षीय योजना में हुई थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चौथी पंचवर्षीय योजना। अगला क्वेश्चन, किस पंचवर्षीय योजना में पहली बार गरीबी हटाओ का नारा दिया गया? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पांचवी पंचवर्षीय योजना में बताना चाहता हूँ गरीबी हटाओ का नारा दिया गया। नेक्स्ट है, दूसरा अवकाश योजना, दूसरा योजना अवकाश की अवधि क्या थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 1978 से 1980 के बीच। अगला क्वेश्चन, किस पंचवर्षीय योजना में नेहरूवादी समाज के अंत के रूप में देखा गया? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, छठी पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, लकड़वाल समिति द्वारा गरीबी के माप सबसे पहले किस पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सातवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान। नेक्स्ट है, किस पंचवर्षीय योजना में प्रधानमंत्री रोजगार योजना की शुरुआत की गई? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, आठवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान। आठवीं पंचवर्षीय योजना में प्रधानमंत्री रोजगार योजना की शुरुआत की गई थी। अगला क्वेश्चन, किस पंचवर्षीय योजना ने स्वतंत्रता के बाद से भारत के 50 वर्षों को चिन्हित किया और अटल बिहारी वाजपेयी ने प्रधानमंत्री पद का नेतृत्व किया? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नौवीं पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, तीव्रतम एवं समावेशी विकास जो है ये ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था। नेक्स्ट है, बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, 2012 से 2017 तक। ये थी ये थी बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि। नेक्स्ट है, किस पंचवर्षीय योजना में वर्ष 2009 में शिक्षा का अधिकार अधिनियम प्रस्तुत किया गया जो कि वर्ष 2010 में लागू हुआ? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस योजना को रोलिंग प्लान कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, छठी पंचवर्षीय योजना को रोलिंग प्लान कहा जाता है। जनता पार्टी द्वारा किस पंचवर्षीय योजना को समय से एक वर्ष पूर्व स्थगित कर दिया गया था? आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, पांचवीं पंचवर्षीय योजना को, इसलिए ये चार साल तक ही चली।
नेक्स्ट है, भारत में नीली क्रांति की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई थी? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, सातवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान भारत में नीली क्रांति की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट है, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना के दौरान स्थापित उच्च शिक्षा का सांविधानिक निकाय कौन सा था? राइट आंसर हो जाता है, सांविधिक निकाय कौन सा था? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किस वर्ष हुआ था? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी 1952 में। तो फ्रेंड्स ये आपको मैंने कंप्लीट टॉपिक करवा दिया, बिल्कुल थ्योरी से समझा है डिटेल में, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे वो सब कुछ करवाए। उसके बाद 50 एमसीक्यू भी आपके लिए रखा था। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके रवि सर की मेहनत पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कॉमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अब आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आप सभी ने कॉमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन है, पहली पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा क्वेश्चन है, भारत की पहली पंचवर्षीय योजना किस पर आधारित थी, मतलब किस मॉडल पर आधारित थी? चार ऑप्शन है आपके पास। दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो आपको कैसी लगी है आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके रवि सर की मेहनत पसंद आई। वीडियो अगर आपको पसंद आई है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स, ठीक है। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप मोबाइल एप्लीकेशन ज़रूर इंस्टॉल कर लेना, Ravi Study GK नाम से है, प्ले स्टोर से जाके, ठीक है, Ravi Study GK नाम से है। दूसरी बात फ्रेंड्स, ठीक है, आपको मैंने बताया कि हमारा करंट अफेयर्स का चैनल है, डेली करंट अफेयर्स की वीडियो आती है, बेस्ट क्वालिटी का करंट अफेयर्स पढ़ाया जाता है आपको, ठीक है, अदिति मैम के द्वारा। तो करंट अफेयर्स बाय रवि को भी आप ज़रूर सब्सक्राइब करें डेली करंट अफेयर्स की क्लास लेने के लिए। हर एग्जाम के लिए हमारी ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल होती है। और आपको मैंने बताया हमारी ई बुक की वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com, ठीक है। गूगल पे जाके आपको सर्च करना है Ravi books P D F dot com. यहाँ पे आपके सामने लिखा हुआ भी आ रहा है, ठीक है। आगे मैं आपको शो भी करवा देता हूँ, W W W dot Ravi books P D F dot com. Mobile application Ravi study G के नाम से है, टेलीग्राम भी Ravi Study GK नाम से भी आप इंस्टॉल इसे भी ज्वाइन कर लीजिए फ्रेंड, ठीक है। कमेंट में जरूर बताना कि अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए और आपको ये वीडियो कैसी लगी है जरूर मुझे बताना, ठीक है। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड्स, ठीक है। ये मुझे मोटिवेट करता है कि अगली वीडियो को मैं आपके लिए किस टॉपिक पे बनाऊँ और किस तरीके से बनाऊँ, ठीक है। बहुत मेहनत लगती है आप सभी को बेस्ट कॉन्टेंट डिलीवर करने में, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना और हमारा चैनल जो है Ravi Study GK, इसे ज़रूर सब्सक्राइब जरूर करना अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, और अपने सभी फ्रेंड्स में, सभी स्टडी ग्रुप में और सभी लोगों के साथ हमारा शेयर ज़रूर करना फ्रेंड्स, हमारा ही चैनल यूट्यूब का, ठीक है, Ravi Study GK नाम से। मिलते हैं फ्रेंड्स अब आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.